Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज कुछ भी शुरू करने से पहले मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप इंट्रो ज़रूर सुन लीजिए। इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैंने करनी है। सो इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि अब से सैटरडे और संडे को वीडियोस अपलोड नहीं किया करूँगी मैं। सैटरडे और संडे को ब्रेक हुआ करेगा और फाइव जो वीक डेज़ हैं उसमें वीडियो आया करेगी। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैंने करनी थी ताकि आप लोग परेशान ना हो कि वीडियो क्यों नहीं आ रही है। सो सैटरडेज़ और संडेज़ को वीडियो अब नहीं आया करेगी और फाइव वीक डेज़ में वीडियो आया करेगी। सो, हो सकता है कि संडेज़ में ही मैं लाइव कभी कभार आ जाया करूँगी और हो सकता है कि संडेज़ में और वीडियोस यानी मैनिफेस्टेशन से रिलेटेड या मोटिवेशनल स्टफ़ आ सकता है। वैसे वीक डेज़ में ये चीज़ें भी आती रहेंगी, बट टू डेज़ का ब्रेक मैं लिया करूँगी। We all need a break, right? So इसलिए मैंने ये सोचा कि सैटरडे और संडे मैं ऑफ लिया करूँगी। सो, um, ये आप लोगों के लिए एक न्यूज़ थी। सो, अब हम शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और आज हम nocontact पर रीडिंग करने लगे हैं। nocontact सिचुएशन में आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं, उनकी थॉट्स आपके लिए क्या हैं, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, क्या वो आपसे कांटेक्ट करेंगे, आपने कांटेक्ट किया तो कैसा रिस्पॉन्ड करेंगे, और channeled messages भी लेंगे, येस और नो भी होगा और लेटर्स एंड नंबर्स भी होंगे। सो रीडिंग को आपने पूरा देखना है ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। सो शुरू में मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि ये कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताएंगे, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, ओनली डिवाइन नोज़ के फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप सब लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे। सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। इसमें आपके पर्सन की थॉट्स या आपकी थॉट्स भी आ सकती हैं और ये बिल्कुल रैंडम मैसेजेस होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपसे रेजोनेट करें। कभी-कभार ऐसा भी होता है कि ये वाले कार्ड्स टैरो से बिल्कुल भी रेजोनेट नहीं करते हैं और कभी-कभार बिल्कुल आ, आ, मैच करते हैं। सो, सबसे पहले हमारे पास डिवाइन टाइमिंग, क्रिएटिविटी, फिर है फॉरगिवनेस, Next is no. So maybe कोई यहाँ पर किसी को माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है, मे बी आप उनको माफ़ नहीं करना चाहते या वो नहीं करना चाहते। Wedding do or die. So maybe you think it's a do or die situation क्योंकि आपके पर्सन ने शादी कर ली है और अब आपने सोचा है कि मैंने कभी इस इंसान को माफ़ नहीं करना क्योंकि इसने मुझे धोखा दिया, इसने मेरा टाइम वेस्ट किया, right? So now this is a do or die situation. उन्हें थर्ड पार्टी को छोड़ना होगा और आपके साथ आना होगा। इस तरह की कोई सिचुएशन आप में से कुछ लोगों की हो सकती है। सो ये बहुत आपने देखा कि स्पेसिफिक सिचुएशन है, ये वाला मैसेज सबके लिए नहीं होगा। बाकियों के लिए सिंपली ये है कि शायद आपके पर्सन को आपने बोला कि चलो अब शादी कर लेते हैं, अब टाइम बहुत हो गया, चलो सेटल डाउन हो जाते हैं, उन्होंने बोला no I am not ready yet, और फिर आपने बोला कि मैंने इस इंसान को माफ़ नहीं करना, इसने मेरा इतना टाइम वेस्ट क्यों किया, अगर इसने मुझसे शादी नहीं करनी थी, इसने मुझसे कमिटमेंट नहीं करनी थी, तो क्यों इसने टाइम वेस्ट किया। कुछ लोगों के लिए ये सिचुएशन हो सकती है। सो बेसिकली I feel कि आप लोगों के दरमियान प्रॉब्लम शादी से रिलेटेड है, या उन्होंने शादी कर ली है, या वो आपसे शादी नहीं कर रहे हैं, कोई इस तरह का इशू चल रहा है कि शादी की बात पर आप लोगों का प्रॉब्लम चल रहा है और क्रिएट हो रहा है। और इसके अलावा ये भी हो सकता है कि आप दोनों, हो सकता है किसी की वेडिंग पर मिले हों, वहाँ पर कोई गर्मा गर्मी हो गई हो, लड़ाई हो गई हो आपकी किसी बात पर, उस इवेंट पर, किसी की शादी में आप लोग गए हों, या आपको किसी ने इनवाइट किया हुआ है दोनों को शादी में, और आपने सोचा है कि आप सोच रहे हैं कि मैं जाऊं या ना जाऊं उस इवेंट पर क्योंकि आमना सामना हो जाएगा। सो आप में से कोई किसी क्रिएटिव फील्ड में हो सकता है आपके पर्सन, या आप नहीं भी हैं तो मे बी आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हैं, और इस क्रिएटिविटी और डिवाइन टाइमिंग का ये भी मतलब है कि हर चीज़ डिवाइन टाइम में हो रही है और आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, कुछ क्रिएट करना चाह रहे हैं। मे बी आप कॉन्शियसली एफर्ट कर रहे हैं, law of attraction, law of assumption का इस्तेमाल कर रहे हैं कॉन्शियसली। तो मैं कॉन्शियसली इसलिए कहती हूँ कि हम बाय डिफ़ॉल्ट जब से जैसे ही हम होश संभालते हैं हम मैनिफेस्ट करना शुरू कर देते हैं नेचुरली, जो हमारी थॉट्स होती हैं मैनिफेस्ट होना शुरू हो जाती हैं। तो जब हम अडल्ट होते हैं, बड़े हो जाते हैं, फिर हमें सीखना होता है कि हमने इन थॉट्स को कंट्रोल कैसे करना है और कैसे क्रिएट करनी है अपनी रियलिटी। सो बहुत कम लोग ये हुनर सीख जाते हैं और जो नहीं सीखते हैं वो फिर उसी दलदल में रहते हैं और फिर कमेंट सेक्शन के नीचे आके कहते हैं कि हमारे साथ तो कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, क्योंकि वो ये हुनर नहीं सीख रहे हैं। और जब नीचे कमेंट सेक्शन में आके कहते हैं कि हमारे साथ अच्छा नहीं हो रहा है, तो फिर वो और ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी क्रिएट करते हैं, तो फिर तो बिल्कुल ही उनका मैनिफेस्ट नहीं होगा जो लिख के बाकायदा अपने माइंड को बता रहे हैं। लिख के तो आप स्टैंप लगा देते हैं ना अपनी इस बात पर कि फिर तो कुछ मैनिफेस्ट होगा ही नहीं आपकी लाइफ में। सो बेसिकली जो हमारी थॉट्स हैं वो क्रिएट हो रही हैं, हमारी डोमिनेंट थॉट्स।
सो ये मैसेज सबके लिए नहीं था, किसी ने इस बात से ऑफेंड नहीं होना, सैड नहीं होना। ये मैसेजेस मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स के लिए नहीं है। ये वो लोग हैं जो नीचे आकर बिला वजह में कोई फस क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। सो, मैंने उन लोगों को बता दिया है कि आप लोग जो लिख रहे हैं ना, यही आपकी लाइफ में होगा। So we have four of swords. आपके पर्सन nocontact सिचुएशन में क्या सोच रहे हैं? सो फोर ऑफ सोर्ड्स से हमें ये पता चल रहा है कि वो सोच रहे हैं एटलीस्ट। हो सकता है आप ये सोच रहे हो कि वो तो बिल्कुल ही नहीं सोच रहे, राइट? कि मतलब आप उनके जहन में है ही नहीं, लेकिन वो सोच रहे हैं। लेट्स सी स्पिरिट, वो क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूअर के लिए इस nocontact सिचुएशन में। सो, हमारे पास आ गया है द वर्ल्ड। आप में से कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो सकता है। फिर है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स और फिर है nine of swords. Bottom of the deck पर हमारे पास है four of pentacles. Wow, so forgiveness का जो ये कार्ड आया है ये काफ़ी रिलेट कर रहा है आप लोगों के कार्ड से, क्योंकि ये इंसान एक तो मुझे फील हो रहा है कि सोच रहे हैं कि उनकी गलती है, लेकिन वो मानना भी नहीं चाह रहे हैं गलती। सो, यहाँ पर डेथ और रीबर्थ भी है हमारे पास, विच मीन्स कि एक नया स्टार्ट आपका पॉसिबल है आपके पार्टनर के साथ, पॉसिबिलिटी है। ऐसा नहीं है कि ये कोई परमानेंटली uh, आपका ब्रेकअप हो गया या सेपरेशन हो गया या nocontact है। बट अभी हम बात करते हैं आपके पर्सन की एनर्जी के ऊपर। यहाँ पर हमारे पास Libra, Gemini, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे ही कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है। सो आई फील कि ये इंसान ये सोच रहे हैं कि हम दोनों के दरमियान कितना डिस्टेंस क्रिएट हो चुका है, आपके और आपके पार्टनर के दरमियान कितना हम दोनों के दरमियान गैप आ चुका है, हम दोनों एक दूसरे से कितना दूर हैं। आजकल आपको फील भी हो रहा होगा, एनर्जेटिकली भी आप बड़े अनकंफर्टेबल होंगे, रेस्टलेस होंगे कि ये इंसान मुझसे कितना दूर चला गया, कितना मुश्किल है उसको रीच करना, हम दोनों का एक होना कितना ये डिफ़िकल्ट हो गया है, कितना बोझ है इस बात का, राइट। सो आपके पर्सन भी ये सोच रहे हैं कि हम दोनों एक दूसरे से कितने दूर हो गए हैं। एंड आई फील कि वो ये भी सोच रहे हैं कि वो इक्वली uh, चल नहीं पाए आपके साथ, क्योंकि हमारे पास आगे सिक्स ऑफ पेंटिकल्स आ गया और फिर नाइन ऑफ सोर्ड्स आ गया। सो आई फील कि जैसे ये इंसान ये सोच रहे हैं कि वो uh, आपके लिए कुछ कर नहीं पाए, उन्हें बड़ा दुख है इस बात का कि वो आपके लिए कुछ कर नहीं पाए, इक्वली चल नहीं पाए, आपके साथ फेयर नहीं हो पाए, उन्हें बहुत दुख है इस बात का। बट आई फील कि उनके अंदर इतनी करेज मुझे इस वक्त नज़र नहीं आ रही कि वो स्टेप अप हों, आपके सामने आकर इस बात को एडमिट कर लें, आपके सामने आकर इस बात को वो मान लें। उनसे नहीं हो पा रहा है ये। It takes a lot of strength कि आप अपनी गलती को मान लें, और फिर जब आपने किसी के साथ अनफेयर किया हो तो बहुत यू नो कम होता है ऐसा कि कोई बात कर दे उस बारे में। अभी हम देखेंगे कि आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा।
सो आई फील कि डीप डाउन आपके पर्सन को दुख है, तकलीफ़ है। ऐसा नहीं है कि वो कोई इंजॉय कर रहे हैं या पार्टी कर रहे हैं। अगर आपके पर्सन पार्टी कर रहे हैं तो ये वाली आपकी रीडिंग नहीं है, बिकॉज आपने अपनी इंटुइशन से कनेक्ट करना है। समहाउ आपको पता होगा कि आपके पर्सन पार्टी कर रहे हैं या नहीं, आपको एनर्जेटिकली पता होगा या आपको कहीं से पता चल रहा होगा वो सैड हैं या नहीं। सो, uh, यहाँ पे जो मुझे एनर्जी नज़र आ रही है जिसमें हम ट्यून इन हैं, आई फील कि ये इंसान सैड हैं, परेशान हैं ये इंसान, और ये इंसान डीप डाउन जानते हैं कि उनसे मिस्टेक्स हुई हैं। ये इंसान जानते हैं कि वो शायद आपके लिए कुछ नहीं कर पाए, ना एफर्ट डाल पाए, बट uh, वो ये बात मान नहीं रहे हैं, इस वक्त क्लोज्ड ऑफ हैं। ये इंसान इमोशनली अवेलेबल नहीं है इस वक्त आपके लिए। ये भी हो सकता है कि उनका जायदाद का, पैसों का कोई मसला चल रहा हो। इस कार्ड को हम इस तरह से भी देखते हैं। बट आई फील कि uh, अपने दिल को बंद किया हुआ है, ऐसे प्रोटेक्ट किया हुआ है। और इसका ये मतलब भी है कि जैसे आपकी यादों को, इस कनेक्शन को उन्होंने अपने दिल के बहुत करीब रखा हुआ है, और ऐसे कि किसी और के लिए वो अपने दिल को ओपन नहीं करेंगे। आप स्टिल उनके दिल में हैं, आप स्टिल उनकी मेमोरीज़ में हैं, आपकी उनके दिल में एक ख़ास जगह है, बल्कि पूरे दिल में आप हैं, ऐसे दिल से लगाया हुआ उन्होंने। Holding on to you, they are holding on to you, उन्होंने आप पे गिव अप नहीं किया है। सो, इसका ये मतलब है। सो, बहुत सारे मीनिंग्स हैं इस कार्ड के मेरी नज़र में। सो, जितने भी मीनिंग्स थे मैंने ऑलमोस्ट आपको सारे बता दिए हैं। सो uh, ये इंसान, इनके दिल में आपके लिए अभी भी स्पेशल जगह है, किसी और के लिए वो ओपन नहीं है। और ये जो स्पेशल जगह है आपको छुपाया है अपने दिल में, इसका मतलब ये है कि वापसी का रास्ता खुला है, वो वापस आएंगे आपकी तरफ। अभी हम देखेंगे नेक्स्ट एक्शन उनका। सो, uh, ये इंसान फ़िलहाल आप यूँ कह सकते हैं कि उनकी जो ईगो सेल्फ है वो उन्हें आगे बढ़कर अपनी गलती नहीं मानने दे रही। सो, उनकी ईगो इस वक्त दरमियान में आई हुई है कि मैंने नहीं उससे माफ़ी मांगनी, राइट? बट जानते हैं वो कि उन्होंने कुछ ना कुछ अनफेयर किया है, या वो आपके लिए कुछ कर नहीं पाए, कभी कभी उन्होंने आपको कुछ दिया नहीं, राइट? आप हर लड़ाई में कहते होंगे कि आपने मेरे लिए किया ही क्या है, जो आपने मुझे इतनी बातें सुना दी, या आपने मेरे से लड़ लिया, आपने मेरे लिए कुछ भी नहीं किया कभी। मे बी आपने उनसे ये कहा भी है और ये चीज़ उनके जहन में है। आप ना भी कहते तो उन्हें पता है कि उन्होंने आपके लिए कुछ ख़ास किया नहीं है कभी। सो इस बात का उन्हें दुख है। सो फिर कभी वो ये सोचते हैं कि मैंने अब इस इंसान से बात नहीं करनी क्योंकि मैंने तो उसके लिए कुछ किया ही नहीं है। ऐसे ईगो सेल्फ उनकी उनको कहती है कि मत करो उससे बात, आपसे या नहीं। फिर एकदम वो सैड हो जाते हैं जब वो अपनी हायर सेल्फ से कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं डीप डाउन, जब उनका सबकॉन्शियस माइंड भी वाइड ओपन होता है, रात के वक्त सोने लगते हैं जब, फिर उनको रियलाइज़ होता है कि नहीं, मैंने वाकई उस इंसान के लिए कुछ नहीं किया। फिर जब सुबह उठते हैं, दिन भर आपकी बातें उनके जहन में आती हैं, फिर वो कहते हैं नो नो नो, मैंने नहीं अपनी गलती माननी। <laughs> सो इस तरह से ना ये इंसान सोच रहे हैं। सो हमारे पास आ गए हैं ये दो कार्ड्स, ये हम रख लेंगे।
आपके पर्सन क्या फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। सो, इस पर है ऑर्फेंड नंबर फाइव कोई लिटरली ऑर्फन हो सकता है। I am so sorry अगर ऐसा है। सो, ये का ये मैसेज है कि मतलब हो सकता है कि आपके पर्सन अकेले रहते हों या सिंगल पेरेंट के साथ बड़े हों या दोनों पेरेंट्स गुजर गए, ऐसा भी हो सकता है लिटरली। लेकिन इसका ये भी मतलब है कि ये इंसान बहुत अकेला फील कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। दे रियली फील कि उनका कोई दोस्त नहीं है, कोई उन्हें समझने वाला नहीं है, वो किसी से अपनी तकलीफ़ शेयर नहीं कर सकते हैं। ये इंसान बहुत क्लोज्ड ऑफ हैं, यू सी, हम जो पहले बात कर रहे थे। सो ये इंसान ये सोच रहे हैं कि मैं किसी के सामने ओपन नहीं हो सकती या हो सकता, I can't share, you know, उनको एतबार नहीं है किसी पे। फिर है हमारे पास serendipity number eighteen. So I really feel कि आपके पर्सन को यहाँ पर ज़रूरत है कि वो चीज़ों को अलाउ करें कि वो नेचुरली अनफोल्ड हों, मिरेकल्स पर बिलीव करें, ज़िंदगी की पॉसिबिलिटीज़ पर, अपॉर्चुनिटीज़ पर, पॉजिटिविटी पर बिलीव करें। ये कार्ड यहाँ पर इसलिए आया है क्योंकि ये इंसान इस वक्त बहुत मायूस हैं, मायूस हैं, डाउन हैं। मायूसी का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा ये इंसान नेगेटिविटी में, डार्कनेस में धंसते चले जा रहे हैं और उनको कोई पॉसिबिलिटी नज़र नहीं आ रही है। जब इंसान मायूस होता है ना तो वो ये उसको कुछ भी नज़र नहीं आता, वो कहता है कि डार्कनेस है, कोई पॉसिबिलिटी, कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, ज़िंदगी ख़त्म है, कुछ नहीं है ज़िंदगी में। सो इस तरह से मायूसी में इंसान सोचता है। सो ये देखिए ना कि ये जो हमें फोर ऑफ पेंटिकल्स में क्लोज्ड ऑफ एनर्जी नज़र आती है कि कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, बस दिस इज़ द एंड, कुछ नहीं है आगे। सो आई रियली फील कि आपके पर्सन को थोड़ा अपने हाथों को ओपन करने की ज़रूरत है, अपने दिल को ओपन करने की ज़रूरत है और ज़िंदगी की पॉजिटिविटी पर, खूबसूरती पर बिलीव करने की ज़रूरत है। आई रियली फील कि जो कार्ड यहाँ पर आया है, इस कार्ड के यहाँ प्रेजेंट होने का मतलब ये है कि देयर आर पॉसिबिलिटीज़, पॉजिटिविटी हो सकती है, आपके लिए कोई मिरेकल हो सकता है। सो मे बी ये इंसान धीरे धीरे ये चीज़ रियलाइज़ करेंगे, इसी nocontact सिचुएशन में आपके पर्सन ये रियलाइज़ करेंगे। सो, एक दिन ऐसा आता है लाइफ में, हाँ, महीने में एक दो दिन ऐसे आ जाते हैं कि आप बड़ा डाउन फील करते हैं, फिर एकदम से आपके अंदर एक एनर्जी आती है नई, फिर आप कहते हैं कि नहीं, खड़े होना है, पॉजिटिविटी पर एतबार करना है, कुछ अच्छा होगा, right. So we have number nineteen, rest and rejuvenation. ये नंबर फोर ऑफ सोर्ड्स जो है ये भी यही है और ये भी फोर ऑफ सोर्ड्स है। हो सकता है कि आपके पर्सन इस तरह बहुत लीन है, मस्कुलर भी हैं पर बहुत लीन मसल्स हैं किसी के। ये स्पेसिफिक मैसेज था।
फिर है हमारे पास नंबर 41, सेवेंथ चाक्रा, जो कि क्राउन चाक्रा है, which is about deep knowing, spirituality, और फिर uh, यूँ भी कह लीजिए कि हायर सेल्फ से एक कनेक्शन। सो, मुझे लग रहा है कि ये इंसान बहुत सोच रहे हैं, बहुत डीप थिंकिंग कर रहे हैं आप लोगों की सारी सिचुएशन के ऊपर, बहुत हम्बल होने की कोशिश कर रहे हैं, वाइज होने की कोशिश कर रहे हैं, बिकॉज आई फील कि ये जो आप लोगों के दरमियान सेपरेशन आई है, शायद ये इसीलिए आई कि ये इंसान थोड़े से हम्बल हों, थोड़ी सी चीज़ों को रियलाइज़ करें। सो ये रियलाइजेशन के लिए आप लोगों के दरमियान ये सेपरेशन आई, ये nocontact सिचुएशन हुई। सो, मुझे ये नहीं फील हो रहा कि आपके पर्सन कोई आपसे रिवेंज लेना चाहते हैं या आपको हर्ट करना चाहते हैं। आई फील कि ये जो सेपरेशन हुई है आप लोगों की और nocontact हुआ है, maybe it was needed. Maybe आपके पर्सन ने सोच समझ कर आपसे थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन किया, बिकॉज वो क्लियरली सोचना चाहते थे, वो वाइजली सोचना चाहते थे कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। कुछ ऐसा भी हो सकता है। सो, देखते हैं कि आपके पर्सन का अब नेक्स्ट एक्शन क्या होने वाला है। सोच तो वो बहुत रहे हैं आपके बारे में, बट देखते हैं कि नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। वैसे वो इमोशनली आपसे कनेक्ट नहीं कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। आपने देखा कि यहाँ पर इमोशंस बहुत कम नज़र आ रहे हैं। ये नज़र आ रहा है कि <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, परेशान बहुत हैं आपके पर्सन। बट देखते हैं क्या ये कोई एक्शन लेंगे अगले एक दो वीक्स में, अगले एक दो वीक्स में कोई एक्शन ये लेंगे या नहीं। स्पिरिट, क्या वो कोई एक्शन लेंगे या नहीं? तो हमारे पास कार्ड आ गया है retreat, it's time to disconnect from the world. So ये इंसान कोशिश करेंगे आपसे सुलह करने की, और इस कार्ड को देखते हुए ये भी हो सकता है कि ये आपके हस्बैंड हैं या ये आपकी वाइफ हैं जो आपसे सुलह करना चाहती हैं, बिकॉज आप देखें कि यहाँ पर इन्होंने कपड़े जो हैं वो वेडिंग के पहने हुए हैं, तो इसलिए ये भी कुछ लोगों के लिए इंडिकेशन आ रहा है। सो ये इंसान हील करना चाहते हैं सबसे दूर कहीं, फैमिली से दूर, अलग कहीं आपको शायद लेकर जाएंगे अपने साथ। सो ये इंसान सुलह करना चाहते हैं। आई फील के ये जो अगले दो हफ्तों में हो सकता है कि ये इंसान कोशिश करेंगे सुलह करने की आपसे। Let's see, one more card spirit. Okay, हमारे पास दो कार्ड्स आ गए हैं। सो ये है कोडिपेंडेंसी।
और फिर है past life relationship. So obviously ये आपके सोलमेट हैं, आ, आप ऑलरेडी एक दूसरे को जानते हैं, रिलेशनशिप काफ़ी टाइम आप लोगों का चला है, बड़ा लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप कुछ लोगों का हो सकता है कि ये रहा है। और अगर आप लोगों को पास्ट लाइफ्स पर बिलीव है तो हो सकता है कि आप लोग पास्ट लाइफ्स में साथ थे या आपका पास्ट लाइफ रिलेशनशिप हो सकता है। बट इसका ये मतलब भी है कि ये आपके एक्स भी हो सकते हैं जिनके इंतज़ार में हैं आप अभी तक, जिनके साथ आप nocontact में हैं काफ़ी टाइम से और आप चाहते थे कि हमारी सुलह हो जाए। सो हो सकता है कि ये आपके एक्स वापस आपकी ज़िंदगी में आएंगे। ये मैसेज कम लोगों के लिए, सबके लिए नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है कि हर इंसान को अपना एक्स वापस नहीं चाहिए है। सो बेसिकली ये वही इंसान है जिनसे आपको प्यार है, जिनके साथ आपका रिलेशन रहा है, मेमोरीज़ हैं, हिस्ट्री है जिनके साथ आपकी, और आप चलना चाहते हैं जिनके साथ। सो I feel कि जो बीच में कोडिपेंडेंसी का इशू आ रहा था, जो टेंशन आ रही थी, फैमिली की हो, फ्रेंड्स की हो, कोई भी ये इशू जो भी आ रहा था ना आप लोगों के दरमियान में, ये इंसान उस इशू को ख़त्म करना चाहते हैं। ये इंसान आपके पास आना चाहते हैं और इस कनेक्शन को वापस जैसे ये पहले था वैसा देखना चाहते हैं। और अगले टू वीक्स में हो सकता है कि ये कोशिश करेंगे आपसे बात करने की, आपके पास वापस आने की, सुलह करने की कोशिश करेंगे। मुझे कुछ लोगों के लिए वाइब आ रही है कि हो सकता है फैमिलीज़ बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गई, लोगों की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा हो गई और उन्होंने आपका ब्रेकअप करवाया। ख़ास तौर पे अगर आप हस्बैंड वाइफ हैं तो शायद फैमिली वालों ने बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करवाई, क्योंकि शुरू से ही हो सकता है कि उनको आप लोगों का रिलेशन नहीं पसंद था, वो ये शादी नहीं होने देना चाहते थे, तो उन्होंने आप लोगों के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा करवाई, आप लोगों की अलहदगी करवा दी। बट I do feel कि इस दफ़ा आपके पर्सन किसी के बारे में नहीं सोचेंगे, घर वालों के बारे में, किसी के बारे में नहीं, आपको प्रायोरिटाइज़ करेंगे, आपको प्रायोरिटी देंगे, आपके साथ इस रिलेशनशिप को हील करेंगे, इस शादी को सेव करेंगे आपके साथ मिलके। सो बाकियों के लिए ये जो भी कोडिपेंडेंसी का इशू था ये दूर हो जाएगा। सो देखते हैं और हमारे पास आपके लिए क्या गाइडेंस आती है। सो नेक्स्ट टू वीक्स में आपके पर्सन कोशिश करेंगे आपके, आपसे सुलह करने की। सो इस पर लिखा है my beloved, though we may be physically apart, spiritually we are always united, for love transcends space and time, nothing is missing. So कुछ भी मिसिंग नहीं है। वो आपसे ये कह रहे हैं कि वो आपके साथ हैं, बेशक वो आपसे दूर हैं फिज़िकली, लेकिन स्पिरिचुअली आपसे कनेक्टेड हैं। हो सकता है इस वक्त आप उनको फील नहीं कर पा रहे हैं, आप लोगों में इमोशनल डिस्टेंस भी है, एनर्जेटिकली भी आप उनसे कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, बट आप करेंगे।
And next is criticizing one another will only lead to further unhappiness. Love and accept each other as you are and your relationship will magically transform. So जो लोग बहुत ज़्यादा एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, ये उन्हीं के लिए मैसेज है कि बहुत ज़्यादा अगर आप लोगों की फ़ाइट्स हो रही हैं, छोटी-छोटी बात पे लड़ाइयाँ हो रही हैं, उनके लिए ये मैसेज है कि एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ ना करें, क्योंकि इससे और ज़्यादा आप लोगों के दरमियान प्रॉब्लम्स बढ़ेंगे। एक दूसरे से प्यार करें, एक दूसरे को एक्सेप्ट करें और फिर मैजिकली आप लोगों का रिलेशनशिप ट्रांसफॉर्म होगा। और ये नेचुरली है, साइकोलॉजिकली है कि मतलब आप अगर किसी को अप्रिशिएट करेंगे तो वो इंसान आपके लिए और अच्छा करने की कोशिश करेगा, और अगर आप हर वक्त उसमें से बुराई तलाश करेंगे तो वो कहेगा कि मैं तो अब बुरा ही हूँ या मैं तो अब बुरी ही हूँ, मुझ पर स्टैंप लग चुकी है बुराई की, मैंने अब बुराई ही करनी है, राइट? फिर ऐसे हो जाता है। सो, हमारे पास आ गया है रोमांस। आपकी ज़िंदगी में रोमांस लौट रहा है, वापस आ रहा है। एंड रिकव, वाओ, रिकवरी। सो बड़े क्लियर हमारे पास दोनों मैसेजेस हैं कि आपकी लव लाइफ ठीक होने वाली है, पहले जैसी होने वाली है, खूबसूरत होने वाली है, प्यार एक्सपीरियंस करने वाले हैं आप अपने पार्टनर का दोबारा से। सो नेक्स्ट टू वीक्स में हो सकता है आपके पर्सन कोई कोशिश करेंगे आपसे बात करने की, आपसे कांटेक्ट करने की। अब हम कुछ channeled messages ले लेते हैं आपके पर्सन की तरफ से। अगर वो आपको कुछ कहते अभी तो क्या कहते, और उसके बाद हम येस एंड नो क्वेश्चन पर आएंगे। सो, ये इंसान आ, सोच रहे हैं बहुत ज़्यादा आपके बारे में, इस कनेक्शन के बारे में, बट बीच बीच में थोड़ा सा उनको गुस्सा भी आता है। I can't sleep at night. So आपने देखा हमने नाइन ऑफ सोर्ड्स हमारे पास आया जो कि स्लीपलेस नाइट्स का कार्ड है, और विद दिस रिकवरी अगर किसी का कोई हेल्थ इशू है तो वो भी रिकवर हो जाएगा। I am scared of losing you, वो आपको खोने से डरते हैं। I know that you are trying your best, वो जानते हैं कि आपने अपना बेस्ट दिया है इस कनेक्शन को, आपने अपना बेस्ट ट्राई किया है। I love you. So yes, वो आपसे प्यार करते हैं। I know you are waiting for me, so वो जानते हैं कि आप, आपको उनके कॉल का, उनके टेक्स्ट का इंतज़ार है। You taught me a lesson, आपने उन्हें कुछ ना कुछ सिखाया है, कोई लेसन दिया है। I don't want to see you with anyone else, वो आपको किसी और के साथ नहीं देखना चाहते हैं। I see your face everywhere, उन्हें आपका चेहरा नज़र आता है हर जगह। I am struggling with money, हो सकता है पैसों से आपके पर्सन पैसों के हवाले से स्ट्रगल करें, इसलिए कोडिपेंडेंसी का कार्ड भी आया था हमारे पास।
फिर है I know I have ignored you, वो जानते हैं कि उन्होंने आपको इग्नोर किया है रिसेंटली बहुत ज़्यादा। I am scared of this connection, वो इस कनेक्शन से डरते हैं। और ये जो कोडिपेंडेंसी का कार्ड है इसको हम इस तरह से भी ले सकते हैं कि मे बी आपके पर्सन को बड़ा डर लगता है कभी कभार कि वो आपसे बहुत अटैच हो चुके हैं या आप उनसे बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं और कहीं वो आपको हर्ट ना कर दें बुरी तरह से। बर्निंग विद पैशन, सो आपके लिए पैशन भी है उनके दिल में obviously. You are so beautiful, आप बहुत खूबसूरत हैं, मेल हो या female. Next is I am not a good person, आपके पर्सन को लगता है कि वो अच्छे इंसान नहीं है, उन्होंने आपके लिए कुछ नहीं किया कभी। I will commit and this separation is an illusion. Wow, separation पर रीडिंग हो रही है nocontact पर। सो ये एक इल्यूजन है, वो आपके साथ हैं और ये सेपरेशन ख़त्म हो जाएगी और वो आपसे कमिट करेंगे। ये आपके पर्सन के मैसेजेस हैं आपके लिए। अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आएंगे। अपने क्वेश्चन पर फोकस कीजिएगा। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number, car number. So देखते हैं। सो शुरू करते हैं येस एंड नो से। H S D C Y M G L. Numbers भी अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि हमारे पास क्या नंबर्स आ रहे हैं। सिक्स आया है हमारे पास, six six six, four four four. Number seven आया है, अलेवन अलेवन आ गया है, नंबर एट आ गया है, एस पी वाई स्पाई, हो सकता है स्पाई कर रहा है कोई। Number two P C Q P. आपका आंसर आया है definitely, it's a big yes, it's a definitely.
B P E V two two F E F A D J K F Z. So काफ़ी लोग क्वेश्चन करते हैं कि लेटर्स और नंबर्स हमारी समझ में नहीं आ रहे हैं। सो, इसमें आप देखा करें कि आप कोई वर्ड बना सकें, आप, आपका नाम बन जाए, आपके पर्सन का नाम बन जाए, कोई ऐसी ऐसा वर्ड बन जाए, कोई फ्रेज़ बन जाए जो आपसे रेजोनेट करे। सो ये इस तरह से इनको देखते हैं। R B three three three, number six, number three, E J X, number seven, number three, S T I M I N M J L M G F. Okay, यहाँ पे सिक्स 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 भी आ गया, एस एफ क्यू। सो ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी लाइफ में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.